Hello beautiful souls, this is Saanvi Sharma. I welcome you all to my YouTube channel Soulful Journey. आइए जानते हैं कि आपके पार्टनर की current feelings आपके लिए क्या है। आज आपके पार्टनर आपके बारे में, इस रिलेशनशिप के बारे में क्या सोचने वाले हैं। आपके पार्टनर का माइंडसेट आपको लेकर, इस रिलेशनशिप को लेकर आज किस तरह का होगा, आइए जानते हैं। aaj ki energy आपके पार्टनर की किस तरह की रहने वाली है। यहाँ पर द सन का कार्ड है। The next card is three of cups का कार्ड है। द एम्परर का कार्ड है। The next is knight of cups का कार्ड है। The next card is temperance का कार्ड है। And bottom of the deck पर यहाँ पर टू ऑफ स्वोर्ड्स का कार्ड है। ओके, सो आज की जो ये रीडिंग है ये एक जनरलाइज्ड रीडिंग है और ये आप सबके साथ कहीं ना कहीं रेजोनेट ज़रूर होगी। यहाँ पर मैं किसी भी स्पेसिफिक ज़ोडिएक साइन के बारे में बात नहीं कर रही हूँ, आप सबके बारे में बात हो रही है। यहाँ पर आपके जो पार्टनर हैं वो आज इस थर्ड पार्टी के साथ कुछ गुस्सा, ईगो, एटीट्यूड वाली एनर्जीज में रहने वाले हैं। बहुत लॉजिकली आपके पार्टनर मूव करते हुए मुझे नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर के लिए आज डिसीजन मेकिंग बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है। डिसीजन बनाने उतने आसान नहीं है। उन्हें कुछ ऐसी चीज़ें भी नज़र आएंगी आज अपनी लाइफ के अंदर जिन्हें उन्हें अहमियत देनी चाहिए या नहीं देनी चाहिए। इस चीज़ पर फैसला कर पाना आपके पार्टनर के लिए उतना आसान नहीं होने वाला है। वो ये चीज़ किसी को भी शो नहीं करेंगे। थोड़ा सा आपके पार्टनर की हेल्थ पर इम्पैक्ट पड़ सकता है और ये थर्ड पार्टी किसी डार्क एनर्जी को करने की कोशिश भी आपके पार्टनर के ऊपर कर सकती है। ये एनर्जीज भी यहाँ पर मुझे बहुत शार्पली नजर आ रही हैं। ठीक है, जो आपके पार्टनर हैं उनके अंदर एक बदलाव ज़रूर होगा और उनका नज़रिया इस थर्ड पार्टी के लिए चेंज होने वाला है। डार्क एनर्जी के बावजूद भी आपके पार्टनर इस थर्ड पार्टी के अगेंस्ट ही रहने वाले हैं, क्योंकि इस टाइम पर वाइब्रेशंस अब बहुत ज़्यादा हायर है। आपके पार्टनर की एनर्जीज को इतनी आसानी से ये थर्ड पार्टी डिप में नहीं लेकर जा सकती है। आपके पार्टनर आज केयर फ्री महसूस करेंगे आपके लिए, अपने इस रिश्ते के लिए कि वो सब कुछ कर सकते हैं। उन्हें आज उम्मीद की कोई किरण नजर आएगी। आपके पार्टनर को ये फील होगा कि इस रिश्ते में अभी भी कुछ चीज़ें बची हैं और वो इस रिश्ते को बचा सकते हैं। हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म होने से पहले पहले वो इस रिश्ते को रिवाइव कर सकते हैं। ठीक है, आपके पार्टनर को ये फीलिंग आने वाली है। Then is यहाँ पर नाइट ऑफ कप्स का कार्ड है। आपके जो पार्टनर हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा इमोशनल आज रहेंगे। हो सकता है कि वो आपको कांटेक्ट करने की कोशिश करें, किसी सोशल मीडिया के थ्रू वो आपको कांटेक्ट कर सकते हैं या किसी कॉमन फ्रेंड के थ्रू वो आपको कांटेक्ट कर सकते हैं या कोई व्हाट्सएप पर ऐसा स्टेटस लगा सकते हैं, एफबी पर कोई ऐसा स्टोरी पोस्ट कर सकते हैं जिससे कि आपको ये लगेगा कि आपके पार्टनर के अंदर आपको लेकर बहुत ज़्यादा इमोशंस हैं। आपके पार्टनर इन इमोशंस को लेकर अंदर से तो स्टेबल है, लेकिन उनके हालात उतने ज़्यादा स्टेबल नहीं होंगे, ठीक है। जल्दबाजी में वो ये कुछ पोस्ट करने वाले हैं, उससे भी इस थर्ड पार्टी को कुछ प्रॉब्लम ज़रूर होगी, जिससे कि ये थर्ड पार्टी आपके पार्टनर की एनर्जीज को कंट्रोल करने की कोशिश करेगी। आपके पार्टनर आज बैलेंस की स्टेट में आएंगे, उनके एक्शन और इमोशन के बीच में एक बैलेंस क्रिएट होता हुआ मुझे नजर आ रहा है। आपके पार्टनर ओवर एनालिसिस की एनर्जी से बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं। आपके पार्टनर इस रिलेशनशिप को लेकर आज बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटेड महसूस करने वाले हैं, ठीक है। इस रिलेशनशिप में उन्हें गार्डियन एंजल्स की सपोर्ट भी मिलेगी, ठीक है। सो आज की एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। इन एनर्जीज को बूस्ट करने के लिए, अपने पार्टनर को सपोर्ट करने के लिए आप कमेंट सेक्शन के अंदर 555 हार्ट टाइप करना मत भूलिएगा। आइए जानते हैं इस रिलेशनशिप के रिगार्ड में डिवाइन आपको क्या गाइडेंस देना चाहते हैं, डिवाइन की क्या गाइडेंस है आपके लिए इस रिलेशनशिप को लेकर, आइए जानते हैं। तो यहाँ पर है स्टेप इनटू द स्पॉटलाइट का कार्ड है। ओके, सो डिवाइन आपको ये कहना चाहते हैं कि आपको इस रिलेशनशिप को लेकर किसी भी नेगेटिव थॉट को अपने दिमाग में नहीं आने देना है, ठीक है। अपने विजडम से काम लेना है, जल्दबाजी में कोई भी फैसला आपको नहीं लेना है कि बाद में आपको बहुत ज़्यादा पछतावा हो। इस रिलेशनशिप में उतार चढ़ाव की स्थिति बनी रहती है और वो स्थिति बार-बार क्यों बनती है इसके बारे में मैं डिटेल वीडियो रात को साढ़े नौ बजे इसी चैनल पर पोस्ट करती हूँ आपकी लव लाइफ के ऊपर। आप प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखा कीजिए ताकि आपको अपने लाइफ को लेकर, अपनी लव लाइफ में जो भी ऊपर नीचे चीज़ें चल रही हैं उसको लेकर कुछ क्लैरिटी मिल सके, ठीक है। बाकी आप बहुत समझदार हैं, समझदारी से आज कोई भी डिसीजन बनाइएगा। Have a great day today. God bless you all. Take care of your health. See you soon.